Hello everyone, welcome to class number 28 of the chapter PROGRAMMING USING C++. आज के क्लास में हम डिस्कस करेंगे और एक तरह के टॉपिक के बारे में। सो आज की क्लास का हमारा डिस्कशन का टॉपिक है Continue statement. सो ये Continue statement क्या है, Continue statement को हमारे C++ प्रोग्राम में हम क्यों यूज करते हैं, कैसे यूज करते हैं, आज के क्लास में उस टॉपिक के बारे में हम डिस्कस करेंगे। तो चलिए शुरू करते हैं डिस्कशन। जैसे कि लास्ट क्लास में हमने पढ़ा था जंप्स इन लूप्स के बारे में या फिर Jump statement के बारे में। तो किस तरह के स्टेटमेंट को हम Jump statement बोलते हैं, जिस तरह के स्टेटमेंट्स को हम यूज करते हैं फॉर लूप स्टेटमेंट में या फिर किसी भी तरह के लूपिंग स्टेटमेंट में हमारे लूपिंग को टर्मिनेट करने के लिए कंडीशन गलत होने से पहले या फिर लूपिंग में लूप, एक लूपिंग प्रोसेस चलते वक्त अगर बीच में से कोई एक पर्टिकुलर इटरेशन के द्वारा एक ब्लॉक ऑफ स्टेटमेंट को अगर हम जो एग्जीक्यूट होना चाहिए उसको स्किप करना चाहते हैं तो वहां पे हम यूज करते हैं जिस तरह के स्टेटमेंट को, उन्हीं स्टेटमेंट्स को हम बोलते हैं Jump स्टेटमेंट्स। फॉर एग्जाम्पल मुझे 1 से लेके 10 तक प्रिंट करना है, कंडीशन मैंने इसी हिसाब से प्रोवाइड किया है, बट मैं चाहता हूं कि 1 से लेके 6 तक प्रिंट करे, उसके बाद मेरा जो लूप है वो टर्मिनेट हो जाए, तो वहां पे यूज कर सकते हैं Jump statement को। या फिर मैं चाहता हूं मुझे 1 से लेके 10 तक प्रिंट करना है, बट जब 7 प्रिंट करने की बारी है बस 7 प्रिंट ना करे, उसको स्किप कर दे और बाकी सारा प्रिंट करे 1 से लेके 6 तक, 8 से लेके 10 तक, तो वहां पे भी हम यूज करते हैं, कर सकते हैं Jump statement को। तो पता चला Jump statement क्या है, जो कि लास्ट क्लास में हम डिस्कस कर चुके हैं। तो उनमें से दो तरह के Jump स्टेटमेंट्स हैं, एक है ब्रेक स्टेटमेंट, एक है Continue statement. तो आज के क्लास में हम डिस्कस करने जा रहे हैं Continue statement के बारे में। तो ये Continue statement किस तरह का Jump statement है, इस तरह के Jump statement को हम कैसे और क्यों यूज करते हैं। So when a continue statement is encountered inside a loop, एक पर्टिकुलर लूप स्टेटमेंट के अंदर जब Continue statement एनकाउंटर्ड होता है या फिर आता है, the flow of control jumps to the beginning of the loop for next iteration. For example, मैंने यहाँ पे कुछ भी एक लूपिंग यूज किया है, फॉर लूप यूज किया सपोज, तो यहाँ पे अगर Continue statement आता है तो ये Continue statement क्या करेगा और नीचे हमें जाने नहीं देगा, यही से ही फिर से हमें फॉर लूप के पास ले जाएगा और वहां पे उस पर्टिकुलर जो वैल्यू के लिए हमारे फॉर लूप के अंदर या फिर कोई भी लूपिंग स्टेटमेंट के अंदर जो ब्लॉक ऑफ स्टेटमेंट एग्जीक्यूट होना चाहिए उसको प्रोग्राम एग्जीक्यूट नहीं करेगा, उसको प्रोग्राम स्किप कर देगा और उसके बाद फिर नेक्स्ट जो हमारा कंडीशन आएगा, नेक्स्ट कंडीशन में ये नेक्स्ट जो एग्जीक्यूट करेगा हमारा ब्लॉक ऑफ स्टेटमेंट उसको फिर से एग्जीक्यूट करना शुरू करेगा। मतलब यहाँ से हमें इतना पता चला कि Continue statement यूज करके हम क्या कर सकते हैं, फॉर लूप स्टेटमेंट में कोई भी एक पर्टिकुलर इटरेशन के द्वारा जो ब्लॉक ऑफ स्टेटमेंट हमारा एग्जीक्यूट होने वाला था उसको हम स्किप कर सकते हैं। ओके, तो उसको एग्जाम्पल के थ्रू समझेंगे तो ज्यादा आसान तरीके से समझ पाएंगे। Continue statement को हम यूज करते हैं लूप्स में, लूप स्टेटमेंट्स में। तो यहाँ पे फ्लो डायग्राम के थ्रू पहले उसको समझने की कोशिश करते हैं।
फॉर लूप हो व्हाइल लूप हो do while loop हो, किसी भी लूपिंग स्टेटमेंट के अंदर मैंने कंडीशन प्रोवाइड किया। अगर कंडीशन ट्रू है तो उसके अंदर आएगा लूप स्टेटमेंट के अंदर। उसके अंदर मैंने Continue statement के लिए कंडीशन प्रोवाइड किया। सपोज़ मुझे वन से लेके टेन तक प्रिंट करना है। मैंने वहाँ पे कंडीशन प्रोवाइड किया कि अगर n का वैल्यू सेवन होता है तो मुझे क्या करना है? Continue करना है। Continue करना है मतलब मुझे उसको प्रिंट ना करके फिर से लूप के पास ऊपर चला जाना है और वहाँ पे नेक्स्ट जो वैल्यू एट है एट को प्रिंट करना है। मतलब Continue statement को हम यूज़ करते हैं कोई भी एक पर्टिकुलर स्टेटमेंट के एग्जीक्यूशन को स्किप करने के लिए लूप स्टेटमेंट के अंदर। ओके तो अगर ये कंडीशन हमने जो प्रोवाइड किया है तो अगर वो कंडीशन ट्रू हो जाता है तो हमारा क्या होगा? लूप में जो हमारा प्रोसेस है वो फिर से बिगिनिंग में चला जाएगा। एक पर्टिकुलर ब्लॉक ऑफ़ स्टेटमेंट को एग्जीक्यूट नहीं करेगा, उसको स्किप कर देगा। बट जो कंडीशन हमने प्रोवाइड किया, वो कंडीशन अगर गलत है तो Continue statement को एग्जीक्यूट ही नहीं करेगा। और Continue statement को अगर एग्जीक्यूट ही नहीं करेगा तो नॉर्मली हमारे लूप बॉडी के अंदर जो ब्लॉक ऑफ़ स्टेटमेंट है, उसको हमारा प्रोग्राम एग्जीक्यूट करेगा। तब तक, जब तक लूप कंडीशन के अंदर, जो लूप के अंदर, लूप स्टेटमेंट के अंदर हमने जो कंडीशन प्रोवाइड किया है, वो कंडीशन जब तक ट्रू है, तब तक हमारा जो प्रोसेस है, वो हमारे लूप स्टेटमेंट के अंदर जो ब्लॉक ऑफ़ स्टेटमेंट है, उनको एग्जीक्यूट करता रहेगा। और जब लूप स्टेटमेंट के अंदर प्रोवाइड किया गया कंडीशन फॉल्स हो जाएगा तो वो क्या करेगा? नॉर्मली लूप स्टेटमेंट में जैसे कि लूप स्टेटमेंट के बाहर आ जाता है और उसके बाद नेक्स्ट जो लाइन ऑफ़ स्टेटमेंट है उसको एग्जीक्यूट करता है, वैसे ही यहाँ पे भी करेगा। ओके बस यहाँ पे हमें एक कॉन्सेप्ट समझना था कि Continue statement का काम क्या है। Continue statement का काम ये है कि लूप स्टेटमेंट के अंदर अगर Continue statement ऑकर होता है, Continue statement आ जाता है, तो उसके बाद वो Continue statement क्या करेगा, हमें और नीचे जाने नहीं देगा, वहीं से फिर से लूपिंग के पास ले जाएगा ऊपर, जिसके द्वारा वहाँ पे जो ब्लॉक ऑफ़ स्टेटमेंट एग्जीक्यूट होना चाहिए उस पर्टिकुलर टाइम के लिए वो ब्लॉक ऑफ़ स्टेटमेंट एग्जीक्यूट नहीं हो पाएगा। ओके तो चलिए इसको एक एग्जांपल के थ्रू समझने की कोशिश करते हैं। जैसे कि कोई भी C plus plus प्रोग्राम को हम शुरू करते हैं हैश इंक्लूड प्री प्रोसेसर से different type of header files को प्रोग्राम के साथ लिंक करने के लिए। उसके बाद यूज़ करते हैं मेन फ़ंक्शन। मेन फ़ंक्शन को ओपन किया मैंने। मेन फ़ंक्शन को ओपन करने के बाद डिक्लेयर किया एक वेरिएबल एन। मुझे प्रिंट करना है वन से लेके टेन तक, बट सेवन जब आएगा सेवन को स्किप कर देना है, सेवन को प्रिंट नहीं करना। Okay, so for n equals to one, one से लेके टेन तक प्रिंट करना है तो मिनिमम वैल्यू क्या है वन, इसलिए मैंने n का वैल्यू इनिशियलाइज किया वन से। उसके बाद मैक्सिमम कितना वैल्यू तक मुझे प्रिंट करना है ten, so n less than equals to ten, और एक एक करके जब इंक्रीमेंट करना है सो एन प्लस प्लस। उसके बाद फॉर लूप बॉडी के अंदर मैंने उसके और एक कंडीशन कि अगर n का वैल्यू सेवन के साथ इक्वल होता है तो वहाँ पे वो Continue statement को एग्जीक्यूट करेगा। मतलब यहाँ पे जो Continue statement एग्जीक्यूट होगा तो वो और नीचे हमें जाने नहीं देगा, यहाँ से सिर्फ़ सीधा पूरा ऊपर हमें फिर से फॉर लूप स्टेटमेंट के पास ले जाएगा, जिसके द्वारा जब वैल्यू सेवन आएगा तब वो प्रिंट नहीं करेगा सेवन का वैल्यू। ओके, फिर उसके बाद जब ऊपर जाएगा तो आ जाएगा कितना एट।
तो फिर एट तो कंडीशन फॉल्स, फिर आएगा एट को प्रिंट करेगा, नाइन को प्रिंट करेगा, टेन को प्रिंट करेगा। तो पता चला यहाँ पे Continue statement का काम क्या है। Continue statement हम कोई भी लूपिंग स्टेटमेंट के अंदर यूज करते हैं एक पर्टिकुलर इटरेशन के द्वारा जो आउटपुट जनरेट होना चाहिए उसको एग्जीक्यूट ना करके आउटपुट जनरेट ना करने के लिए या फिर उसको स्किप करने के लिए हम यूज करते हैं Continue statement को किसी भी तरह के लूपिंग स्टेटमेंट के अंदर। तो आउटपुट आप यहाँ पे देख सकते हो। तो आउटपुट क्या है, value of n equals to one two three four five six seven skipped है, सेवन यहाँ पे नहीं है, एट नाइन टेन। तो कोई भी एक पर्टिकुलर इटरेशन, कोई भी एक पर्टिकुलर रिपीटेशन को, कोई भी एक पर्टिकुलर रिपीटेशन के टाइम ब्लॉक ऑफ स्टेटमेंट को एग्जीक्यूशन का जो एग्जीक्यूशन जो होना चाहिए, जो ब्लॉक ऑफ स्टेटमेंट एग्जीक्यूट होकर आउटपुट प्रोवाइड करना चाहिए, उसको स्किप करने के लिए हमारे लूप स्टेटमेंट के अंदर हम यूज करते हैं Continue statement को। ओके, तो चलिए अभी इसको प्रैक्टिकली करके देखते हैं कि ये सच में ऐसा करता है या नहीं by using Turbo C plus plus software. जैसे कि कोई भी C plus plus प्रोग्राम हम शुरू करते हैं हैश इंक्लूड प्री प्रोसेसर से, तो यहाँ पे भी हम शुरू करेंगे हैश इंक्लूड प्री प्रोसेसर से और हेडर फाइल्स को हमारे प्रोग्राम के साथ लिंक करेंगे। पहले लिंक करेंगे hash include iostream header file, फिर से यूज करेंगे हैश इंक्लूड प्री प्रोसेसर को और कोनियो हेडर फाइल को प्रोग्राम के साथ लिंक करेंगे। उसके बाद यूज करेंगे मेन फंक्शन, फिर मेन फंक्शन को ओपन करेंगे। मेन फंक्शन को ओपन करने के बाद डिक्लेयर करेंगे एक वेरिएबल एन, फिर यूज करेंगे C L R S C R function, फिर यहाँ पे यूज करेंगे for loop. Okay, for loop के अंदर एन का वैल्यू प्रोवाइड करेंगे वन, फिर एन कंडीशन प्रोवाइड करेंगे n less than equals to ten, then n plus plus. Okay, उसके बाद क्या करेंगे, फॉर लूप ओपन करके उसके अंदर प्रोवाइड करेंगे कंडीशन की अगर एन का वैल्यू सेवन के साथ इक्वल है तो वहां पे हम एग्जीक्यूट करेंगे Continue statement को, और अगर कंडीशन, अगर ये कंडीशन ट्रू होता है तो वो एग्जीक्यूट करेगा Continue statement को, अदरवाइज वो क्या करेगा, नेक्स्ट जो स्टेटमेंट्स है उनको एग्जीक्यूट करते करते जाएगा। ओके, तो सपोज मुझे प्रिंट करना है यहाँ पे value of n, value of n, तो वैल्यू ऑफ एन प्रिंट करना है मुझे नीचे नीचे, तो इसीलिए यहाँ पे यूज करेंगे एंड एल मैनिपुलेटर। उसके बाद फॉर लूप का काम खत्म, फॉर लूप क्लोज। उसके बाद यहाँ पे यूज करेंगे गेट सी एच फंक्शन, उसके बाद मेन फंक्शन को क्लोज करेंगे। तो यहाँ पे हमने प्रोवाइड किया कि जो कंडीशन की अगर एन का वैल्यू सेवन होता है तो वो Continue statement को एग्जीक्यूट करेगा, और Continue statement को जब एग्जीक्यूट करेगा वो क्या करेगा, हमें नीचे और जाने की परमिशन ना देके वहीं से सीधा हमें फॉर लूप के बिगिनिंग में फिर से ले जाएगा। ओके, तो यहाँ पे जब सेवन आएगा, जबकि हमें सेवन जब आएगा तो Continue statement एग्जीक्यूट होने वाला है, और Continue statement अगर एग्जीक्यूट होने वाला है तो वो value of n equals to seven बोल के प्रिंट नहीं करेगा, वन से लेके सिक्स तक, एट से लेके टेन तक प्रिंट करेगा। तो चलिए अब इसको कंपाइल करके देखते हैं, कोई भी एरर नहीं है, प्रोग्राम ठीक है। अब इसको रन करके देखते हैं।
देख सकते हो यहाँ पे one two three four five six तक प्रिंट कर रहा है, फिर एट नाइन टेन प्रिंट कर रहा है। तो यहाँ से हमें क्या पता चला कि Continue statement यूज़ करके क्या कर सकते हैं, हम कोई भी एक पर्टिकुलर रिपीटेशन या फिर कोई भी एक पर्टिकुलर इटरेशन के द्वारा एग्जीक्यूट होने वाला ब्लॉक ऑफ़ स्टेटमेंट को हम स्किप कर सकते हैं। ओके तो आई थिंक आज के क्लास में हमने जिस टॉपिक के बारे में डिस्कस किया वो आप लोगों को समझ आ चुका है। नेक्स्ट क्लास में हम डिस्कस करेंगे ऐसा और कुछ टॉपिक्स के बारे में। आज के लिए इतना ही। Thank you.